Aao Sunao Pyar Ki Ek Kahani.
तो साथियों, अभी जिस वीडियो को आप अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे देख रहे हो, गाइस मैं आपको बता दूं कि लड़की का जो वीडियो है दोस्तों अब इंस्टाग्राम reels पर काफ़ी ज़्यादा वायरल चल रहा है। तो यार आप भी अगर इंस्टाग्राम reels के लिए कुछ इस तरह का वीडियो एडिट करना चाहते हो तो यार आज की इस वाले वीडियो को आपको थोड़ा सा ध्यान देके देखना होगा, क्योंकि मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से आपका जो मोबाइल के एडिटिंग सॉफ्टवेयर है kinemaster, उसी के हेल्प से इस तरह का वीडियो एडिट करके दिखाने वाला हूँ। तो यार इस तरह का वीडियो एडिट करने के लिए आपको दो पार्टों में वीडियो को शूट करनी है। आपको यहाँ पर स्टेप वन पे देख सकते हैं मैं जिस तरह से यहाँ पर लिपसिंग करके एक्टिंग करके वीडियो को शूट कर रहा हूँ, सेम टू सेम कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे स्टेप वन का जो वीडियो है आपको शूट कर लेनी है। और स्टेप टू में गाइस आपका जो ड्रेस है उसको आपको चेंज कर लेना होगा। और जिस तरह से गाइस आपने यहाँ पे स्टेप वन में एक्टिंग किया है, सेम टू सेम आपको स्टेप टू में भी एक्टिंग कर लेनी होगी। इसके बाद आपका जो मोबाइल के एडिटिंग सॉफ्टवेयर है kinemaster, उसको आपको ओपन करना है। तो यार उसको ओपन करने से पहले वीडियो को आपने अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि मुझे पता है आप वीडियो को लाइक करना भूल जाओगे बाद में, क्योंकि वीडियो इतना इंटरेस्टिंग बनाई है कि आप वीडियो के भावनाओं में ही खो जाओगे। और चैनल पर अगर आप नए हो तो आपको नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, सब्सक्राइब भी आपको कर लेना है, क्योंकि जब भी मैं इस प्रकार का वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत से मिलेगा। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो, मैं अपने kinemaster को यहाँ पर ओपन करके रखा हूँ। अभी आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको nine by sixteen aspect ratio को सिलेक्ट करके आपका जो kinemaster एप्लीकेशन है दोस्तों आपको यहाँ पर ओपन कर लेनी है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे ऊपर पे आप देख सकते हो जो आपका गैलरी यहाँ पर शो हो रहा होगा। यहाँ पर आप इमेज के ऑप्शन पे क्लिक करके आप किसी भी एक बैकग्राउंड को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक व्हाइट कलर के बैकग्राउंड को यहाँ पे सिलेक्ट किया है। सबसे पहले इसका जो ड्यूरेशन है कुछ इस प्रकार से पंद्रह सेकंड के लिए आपको कर देना होगा, क्योंकि ये जो वीडियो है दोस्तों पंद्रह सेकंड का ही है। इसके बाद आपको अपने वीडियो में यहाँ पर कुछ इस प्रकार से फर्स्ट तरफ आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों जो आपको राइट साइड में लेयर का ऑप्शन देख सकते हैं, आपको इसी वाले लेयर में क्लिक करना है। मीडिया के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना गैलरी को ओपन कर लीजिएगा। और यहाँ से दोस्तों अभी आपका स्टेप वन में जो वीडियो शूट किए थे उस वाले वीडियो को आपको यहाँ पर अभी सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो मेरा स्टेप वन में वीडियो शूट का जो फाइल है उसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अभी आपको इस वाले बॉक्स में क्लिक करके इस वाले ऑप्शन में सिलेक्ट करके फुल स्क्रीन में कीजिएगा। और इस वीडियो का जो ऑडियो है दोस्तों आपको यहाँ पे म्यूट कर लेनी है। म्यूट कर लेने के बाद आपको अपना वीडियो को यहाँ पर प्ले करना है। और प्ले करके दोस्तों जहाँ आप अपना सर को साइड में लेके जा रहे हो और फिर से वापस ला रहे हो उस जगह पे आप चले आइएगा।
कुछ इस तरह से गाइस आपको यहाँ पे इस जगह पे आपको आ जाना होगा। आने के बाद अभी आपको फाइल में क्लिक करना है। Then scissor के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ से बाकी का जो एक्स्ट्रा पार्ट है देख पा रहे trim to right of play head के ऑप्शन पे क्लिक करके हटा लीजिएगा। हटा लेने के बाद दोस्तों आपको अपने वीडियो में फर्स्ट तरफ आपको आ जाना होगा। आने के बाद सेम आपको लेयर में क्लिक करना है। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना गैलरी को ओपन कीजिएगा और यहाँ से अभी आपका जो सेकंड रिकॉर्डिंग किया हुआ वीडियो है उसको आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। फ्रेंड्स जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो मेरा सेकंड रिकॉर्डिंग किया वीडियो उसको मैंने सिलेक्ट कर लिया है। सबसे पहले आपको इस वाले वीडियो का भी ऑडियो को म्यूट कर लेना है। Then guys आपको यहाँ पे इसी वाले बॉक्स में क्लिक करके इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके फुल स्क्रीन में कीजिएगा और फिर से आप अपना वीडियो को प्ले कीजिएगा। और प्ले करके दोस्तों अभी आपको उस जगह वापस से जाना होगा जहां आप साइड में अपना सर को ला, ला रहे हो। देख सकते हैं गाइस आप जहां पे साइड में सर को ले जा रहे हैं उस जगह पे आप चले जाइएगा इतना दूर। और बाकी जो एक्स्ट्रा पार्ट है दोस्तों अभी आपको आगे का जो हिस्सा है आप यहाँ से हटा लीजिएगा कुछ इस प्रकार से। देख सकते हैं मैंने जिस प्रकार से किया है सेम टू सेम कुछ इस तरह से कर लीजिएगा। इस जगह से दोस्तों अपना वीडियो को अगर आप प्ले करके देखते हो तो गाइस आपका जो वीडियो अभी कुछ इस प्रकार से दिखेगा, देख सकते हैं। अभी आपको अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से फर्स्ट तरफ आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों आप अपने दोनों हाथों की फिंगर की हेल्प से थोड़ा सा वीडियो को जूम कर लीजिएगा। इससे दोस्तों आपको यहाँ पे एडिटिंग करने में आसानी होगी। अभी आपको अपना वीडियो को प्ले करना है और प्ले करके दोस्तों उस जगह पे आपको चले जाना होगा जहाँ बोलता है Aao Sunao Pyar Ki Ek Kahani, मतलब प्यार वाला जो शब्द है उस जगह पे। आने के बाद उस जगह पे लेयर में क्लिक करना है। टेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे इमोजी के ऑप्शन पे सिलेक्ट करके एक हार्ट का इमोजी सिलेक्ट कर लीजिएगा। Then आपको यहाँ पर ओके कर लेनी है। देख सकते हैं यहाँ पर हार्ट का जो इमोजी यहाँ पर मेरा आ चुका है। अभी आपको इस वाले हार्ट को कुछ इस प्रकार से आपका जो सीना है यहाँ पर आप रख लीजिएगा। रख लेने के बाद आपको यहाँ पे ओवरले एनिमेशन में क्लिक करना है। Then आप यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। अभी आपको अपना वीडियो को यहाँ पर प्ले करना होगा और प्ले करके दोस्तों प्यार की एक कहानी जहां बोल रहा है उस जगह पे आपको आना होगा। और आने के बाद आपको जो सीजर का ऑप्शन है इसे में क्लिक करके आपको trim to right of play head के ऑप्शन पे क्लिक करके बाकी का जो एक्स्ट्रा पार्ट है आप यहाँ से हटा लीजिएगा। हटा लेने के बाद दोस्तों आपको अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से इस जगह पे आपको यहाँ पर आना होगा। आने के बाद अभी आपको लेयर में क्लिक करना है। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहले चले जाइएगा, ठीक है, जहां पर मैंने एक बुक का पीएनजी दे के रखा है, आपको उस वाले पीएनजी को आपके डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके दोस्तों अभी आपको बुक का जो पीएनजी है सिलेक्ट करना है। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो बुक का पीएनजी है मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। सबसे पहले दोस्तों इसका जो ड्यूरेशन है कुछ इस प्रकार से बढ़ा के ये जितना फ्रेंड्स आपका सेकंड रिकॉर्डिंग का वीडियो स्टार्ट हो रहा है इतना दूर फ्रेंड्स इसको लाना है, कुछ इतना दूर आप ले आइएगा इसका भी ड्यूरेशन को। लाने के बाद दोस्तों अभी आपको अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से इस जगह पे आपको आना होगा।
आने के बाद ये जो की दिख रहा होगा इस वाले की में एक बार क्लिक करना है और कुछ इस प्रकार से आपको इस जगह पे लाके इसको छोटा करना है, then इतना छोटा, then slide करके आप इतना दूर तक आके इतना दूर आइएगा, प्लस का मार्क में क्लिक कीजिएगा और इस वाले एरो में पकड़ के आपको यहाँ पे ये जो बुक है आपको यहाँ पे बड़ा कर देना है कुछ इस प्रकार से। बड़ा कर देने के बाद फिर से आप अपने वीडियो में इस जगह पे आप आ जाइएगा। आने के बाद दोस्तों सेम आपको लेयर में क्लिक करना है, स्टिकर के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे सबसे पहले स्टोर में चले जाइएगा। जाने के बाद आप यहाँ पे गिल्टर्स को ओपन कीजिएगा, देन इस वाले इफेक्ट को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा और कुछ इस प्रकार से पहले आपको इसका जो ड्यूरेशन है, ये जो बुक का जितना ड्यूरेशन रहेगा एग्जैक्टली आपको उतना ही ड्यूरेशन इसको रखना है। रख देने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको इस जगह पे आना है। देन आपको यहाँ पे एडिटिंग करने में अगर प्रॉब्लम है उस वाले ऑप्शन का सिलेक्ट कर लीजिएगा। देन कुछ इस प्रकार से आप इसको सीधा करके आपको यहाँ पे जो बुक है इसके ऊपर आपको लाना होगा। लाने के बाद इस वाले की में एक बार क्लिक करना है, देन स्लाइड करना है। जितना फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपको देख पा रहे हो, यहाँ पर मैंने एक प्लस का ऐड किया है तो आपको इसमें भी आपको उसी जगह पे की में क्लिक करना है, प्लस के मार्क में ऐड करना है। देन इस वाले एरो में पकड़ के कुछ इस प्रकार से आप इसको यहाँ पे इतना बड़ा आप इसको कर दीजिएगा। कर देने के बाद दोस्तों वापस से अपने वीडियो में नॉर्मल साइज में आपको चले आना है। आने के बाद वीडियो को अपना प्ले करना होगा और प्ले करके जहाँ एक था लड़की कुछ इस तरह से हाथ उठा रही है इस जगह पे आपको आना होगा। आने के बाद दोस्तों अभी आपका जो पिक्सलैब एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है, क्योंकि आपको अपना जो क्रश का और अपना जो खुद का फोटो है उसको आपको एडिट करना होगा। तो चलिए दोस्तों मैं अपने अभी पिक्सलैब एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ, उसके बाद आपको वहाँ पर आगे का प्रोसेस दिखाऊंगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो पिक्सलैब एप्लीकेशन है उसको मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। अभी आपको इस वाले ऑप्शन में क्लिक करके ट्रांसपेरेंट का ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। अभी आपका जो फोटो है उसको गाइस कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा। फोटो सिलेक्शन कर लेने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पर ओके कर लेनी है। देन आपको इस वाले सर्कल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और थोड़ा स्लाइड कीजिएगा तो आपको यहाँ पर एक स्ट्रोक का एक ऑप्शन दिखेगा। उससे पहले फोटो को जो कुछ इस प्रकार से बीच में लाइएगा, स्ट्रोक के ऑप्शन पे क्लिक करके अभी आपको इसको ऑन करना है। देन आप इसमें व्हाइट को आपको यहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा और इसको आपको कुछ इस प्रकार से फुल पे आपको कर देना है और आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। देन आपको जो गरस का फोटो यहाँ पर रेडी हो चुका है, इसको आप कुछ इस तरह से आप सेव भी आप कर लीजिएगा। अभी आपका जो खुद का फोटो है उसको सेम इसी तरह से आपको बना लेना होगा। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो दोनों फोटो है उसको मैंने कुछ इस प्रकार से एडिट करके सेव कर लिया है। अभी दोस्तों वापस अपने kinemaster में आपको जाना है। तो चलिए दोस्तों वापस अपने kinemaster में चलते हैं और आपको मैं यहाँ पर आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैं वापस अपने kinemaster में आ चुका हूँ। आने के बाद दोस्तों आपको अपना वीडियो के यहाँ पर प्ले करना है और जहाँ पर आप एक थी लड़की बोल के हाथ ऊपर कुछ इस प्रकार से उठा रहे हैं उस जगह पर आपको चले आना होगा।
आने के बाद अभी आपको लेयर में क्लिक करना है, मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना गैलरी को ओपन कीजिएगा और यहाँ से आप अपनी गर्लफ्रेंड या फिर क्रश का जो फोटो आप वहाँ बनाए हो उसको आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। सबसे पहले फोटो का जो ड्यूरेशन है दोस्तों, ये जो जितना आप बुक का ड्यूरेशन रखे हो उतना ही रखिएगा और बाकी का एक्स्ट्रा पार्ट को आप यहाँ से हटा लीजिएगा। हटा लेने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से ये जो फोटो है उसको आपको यहाँ पे छोटा करना है और जो बुक है उसके ऊपर आप यहाँ पर लाइएगा। लाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इन एनिमेशन में क्लिक करना है। देन आप यहाँ पे देख पा रहे स्लाइड आपका ऑप्शन है, आपको इसमें क्लिक कर देना होगा। क्लिक कर लेने के बाद आपको जो की दिख रहा है इस वाले की में एक बार क्लिक करना है। जस्ट इतना आपको स्लाइड करना है, इतना प्लस का मार्क में क्लिक करना होगा दोस्तों यहाँ पर। और आपको ये जो फोटो है इसको आप यहाँ पे पकड़ के कुछ इस तरह से आप इस जगह पे आप ले आइएगा और कुछ इस प्रकार से इसको आप यहाँ पे बड़ा कर दीजिएगा। देख सकते हैं मैंने जिस प्रकार से किया है सेम टू सेम कुछ इस प्रकार से कर लीजिएगा। यहाँ से अगर अपना वीडियो को अगर आप प्ले करके देखते हो तो आपका वीडियो अभी कुछ इस प्रकार से दिखेगा, देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे लड़की का जो फोटो है थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा कर दिया, इसको मैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से इस जगह पे एडजस्ट कर देता हूँ और मैं यहाँ पे इन एनिमेशन को कुछ इतना रखूँगा। आप भी दोस्तों इतना ही रख लीजिएगा, ठीक है। रख लेने के बाद दोस्तों आपको अपना वीडियो को प्ले करना है और जहां आप अपना दूसरा हाथ को कुछ इस तरह से नीचे से की और ऊपर ऊपर उठा रहे हो इस जगह पे आप आ जाइएगा। सेम लेयर में क्लिक करना है, मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना गैलरी को ओपन कीजिएगा और यहाँ से अभी आपका जो खुद का फोटो है उसको आप सिलेक्ट कीजिएगा। पहले आपको इसका जो ड्यूरेशन, लड़की का फोटो जितना ड्यूरेशन है उतना ही रखना है और बाकी का जो एक्स्ट्रा पार्ट है आप यहाँ से हटा लीजिएगा। हटा लेने के बाद दोस्तों अभी आपको कुछ इस प्रकार से इस जो फोटो है इसको आपको छोटा करना है और बुक के ऊपर लाना होगा। लाने के बाद की में एक बार क्लिक करना है, जस्ट इतना आप स्लाइड कीजिएगा, प्लस का मार्क में क्लिक कीजिएगा और आपका जो फोटो है दोस्तों आप यहाँ पे इस जगह पे आप ले आइएगा, कुछ इस प्रकार से इस जगह पे इसको ले आना होगा। लाने के बाद दोस्तों आपको अपना वीडियो को यहाँ पे फिर से प्ले करना है और प्ले करके दोस्तों आप अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से इस जगह पे आपको यहाँ पे चले आना है। जिस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे इस जगह पे आप चले आइएगा। इस जगह पे आने के बाद अभी आपको जो फाइल है इसमें क्लिक करना है। Then scissor के ऑप्शन पे क्लिक करके अभी आप अपना वीडियो को यहाँ पे डिवाइड कर दीजिएगा। डिवाइड कर देने के बाद आपको जो ये पार्ट है इसको आपको स्लो मोशन में करना है। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे स्पीड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और कुछ इस प्रकार 0.5 सेकेंड के लिए आप कर दीजिएगा। देन आपको यहाँ पे जो बॉक्स में आप क्लिक किए थे इसको आपको यहाँ पर ऑफ करना है। देन आपको यहाँ पे क्रॉप के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसको आधा में आप इसको रख लीजिएगा, कुछ इतना। मार्क्स को ऑन कीजिएगा और कुछ इस प्रकार से इसको आप फुल पे आप कर दीजिएगा। कर देने के बाद ये जो आपका फोर वीडियो है उसको कुछ इस प्रकार से बड़ा करके आपको यहाँ पे आधा में आपको ले आना है। कुछ इस प्रकार से आधा में इसको आप ले आइएगा। लाने के बाद दोस्तों फिर से आपको अपने वीडियो में फर्स्ट तरफ आपको आना है। आने के बाद अभी आपको इसी वाले लेयर में क्लिक करना है। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना गैलरी को जो है ओपन कर लीजिएगा और यहाँ से दोस्तों अभी आप अपनी गर्लफ्रेंड या क्रश का जो वीडियो आप वहाँ पर लगाना चाहते हो एंडिंग में, उस वाले वीडियो का आप यहाँ पर सिलेक्ट कीजिएगा। और यहाँ पर आपको सबसे पहले इस वाले वीडियो का जो ऑडियो है म्यूट कर लेना है। म्यूट कर लेने के बाद दोस्तों आप जहाँ से वीडियो स्लो मोशन में किए हो उस जगह पे आपको चले आना है। आने के बाद दोस्तों अभी आपको जो आगे का हिस्सा है उसको आप सीजर की हेल्प से आप हटा लीजिएगा।
हटा लेने के बाद आपको इसमें भी सेम जिस तरह से आप अपना जो फोटो को एडजस्ट किए हो पहले आप इतना आधा दूर इसको रखिएगा, देन आपको यहाँ पे ओके कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिर्फ क्रॉपिंग में क्लिक करके मास्क को आपको ऑन करके इसको कुछ इस प्रकार से फुल पे आप कर दीजिएगा। और ये जो वीडियो है दोस्तों आपको यहाँ पे एरो में पकड़ के बाकी का जो आधा पार्ट है इसमें आपको रख देनी है। देख सकते हैं मैं जिस प्रकार से दिखाया हूँ सेम टू सेम कुछ इस तरह से अपना दोनों वीडियो को यहाँ पर एडजस्ट कर लीजिएगा। लीजिएगा इस आपको जो वीडियो यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो यार इस तरह से आप बहुत ही आसान और इजी स्टेप को फॉलो करके आप कुछ इस प्रकार का वीडियो एडिट कर सकते हो। अब दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको इस वाले वीडियो को सेव करने के लिए आपको यहाँ पे इस वाले शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको जो अपना वीडियो यहाँ पर एक्सपोर्ट कर लेनी है।